जेन दोस्तों, ये लेल्यान दस्चक्का, जिसके उपर लिकाई मिन्न मोरिया, ये गाड़ी रुगए जोको जोको दौपरी, आरामसे आरामसे, शायर ड्राइवर नोई एक क्या कुछ पता नहीं, उठाने पा रहे जगा से गाड़ी, अब इससे गेर डाला है उन्नोने, लेल्यान थी राजस्तान पासे, गाड़ी थोड़ी पीछे हट गई थी, लेकिन उठाई उन्नोने अच्ची तरी केसे, देर आये दूरुस्ता है, अब इससे निकल गए गाड़ी, कोई प्रॉब्लिम नहीं, अब इससे निकल रहा है, एक पहुचा दिया, ये दूसरा लेकि जा रहा है, लेकिन बिल्कुल सेव तरीके से, कोई प्रॉब्लिम नहीं आटाख रहा है, ये तो गाड़ी मिखल जाएंगी, सीजन चालो होगा ये, सब्जियो का, बहुत ही ओल्ड मोडल गाड़ी, ये टाटा की, ये पासकर के ले ले लान आगया है, ये दच्चक्का, ये तो गाड़ी मिखल जाएंगी, ये में जबारा, कुमा आटा की पूने पास हैं गाड़ी है, लेकिन ये जो गाड़ी है, टाटा की, आटा की पिमप्रिचिन चोट पास हैं गाड़ी, लोड़ेड गाड़ी एविलफल यह टाटा के लोहे की पावर है जुतों में बाटा और गाड़ियों में टाटा नंबर वनते हैं आमिट स्याजी ने जो नए कानुम बनाए उसका मैं अपने शब्दों में निश्यत करना चाता हूँ एक तो यह लाइन ट्रक वालों की ट्रक के मालिक बेजार है और ड्राइवर उससे भी ज्यादा बेजार है और उन्होंने जिस तरह का कानुन लाया है उसकी मैं कड़ी शब्दों में निंदा करता हूँ और दूसरी बात आमित शाह से यह कहना चाता हूँ जो दर्द आपने सब ड्राइवर लोगों को उनके परिवार को जिया है तर्द की क्योंमत है और दर्द की कियुमत हमेशा चुकानी पड़ती है अपने जिंदेगी से खेल कर जान जोखिन में ड्याल कर लड़ने वाले रात-दीन काम करने वाले ड्राइवर जिस कानुन ने उनकी पूरिक कमर तोड़ दी है अभी तक राष्टरपती जी के आस्ताक्षिर नहीं हुए है उन पर उस कानुन में बदलाव करना चाहिए ऐसा मेरा स्पष्ट कहना है वीडियो गणा चलेगे तो प्लीज सब्सक्राइब पर दो जैहिंद दोस्तों